एक समय की बात है, एक कलाकार अपने ओजारों को थेले में भर कर जंगल की और चल देता है, थोड़ी दूर चलते चलते उसको रस्ते में एक बहुती सुन्दर पत्थर दिखता है, और बहुत सोचता है क्यों न इस पत्थर से में एक मूर्ति बनाऊं, फिर वो अपने थेले स ओजार निकालता है, और ओजारों से पत्थर को तरासना शुरू कर देता है, तभी पत्थर में से एक अवाज आती है, अरे भाई, रहने दोना दर्द होता है, यह सुनने के बाद कलाकार अपने ओजारों को अपने थेली में भर कर आगे चल देता है, चलते चलते उस कलाका को रस्ते में और एक बहुत सुंदर पत्थर दिखता है इस बार वह इस पत्थर से मुर्ति बनाने का सोचता है और वह अपने ओजारों को बाहर निकाल कर एक भगबान की मुर्ति तरासना शुरू कर देता है इस बार इतने बढ़िया से मुर्ति को तरासता है देखने से लग बहुत कलाकार एक गाउं में पहुशता है और देखता है बहा एक बहुत सुन्दर मंदिर का निर्मान हुआ होता है और बहा के लोग आपस में बातचीत कर रहे होते हैं तभी उसे पता जलता है मंदिर का निर्मान हो गया है लेकिन अभी मूर्ती का निर्मान नहीं हुआ है इस रस्ते चले जाये आपको रस्ते में एक सुंदर मूर्थी मिल जाएगी। मैंने अभी उस मूर्थी को तराशा है आप उसको इस मंदीर पे इस्तापिथ कर सकते है। ये सुनने के बाद सर्पन जी कुछ लोगों के साथ जंगल के रस्ते चल देता है। बहो मूर्ती लाने, उनको मूर्ती मिल जाती है और मूर्ती को लाकर मंदिर में इस्तापित कर देते हैं, अब लोग आते हैं और मूर्ती के सामने अपना सर जुकाते हैं और मननत मांगते हैं, मगर उस मंदिर में नारियल पूर्णे का कोई जगा नहीं होता, तब सर्पन जी क जो भी मंदिर में पूजा करने आता है उस पत्तर के उपर अपना नारेल फोड़ता है। फिर एक दिन दुपयर के बक्त उस मंदिर में कोई नहीं रहता है। तब दोनों पत्तर आपस में बात कर रहे होते। जिस पत्तर पर आज सब नारेल फोड़ते हैं वो पत्तर मुर्ति वाले पत्तर से बोलता है। अरे वो पत्तर तेरी क्या किस्मत है। तुझे आज भगबान बना कर पूजा जा रहा है। तेरी इतनी आरती उतारी जा रही है। यह सुनने के बाद मुर्ति वाला पत्तर बोलता है। अगर तु मेरी तरह सेन कर लिया होता तो आज तु मेरी जगा बैठा होता। जी हाँ दोस्तों अगर बहो पत्तर जिस पर आज नारेल फोरा जा रहा है अगर वो उस दिन दर्द सेन कर लेता तो आज वो भगबान होता और उसकी पूजा और आरती हो रही होती आज के पेनदाइक हिंदी कहानी से हमें क्या सिख मिलती है दोस्तों आज की कहानी से हमें बहुत बड़ी सिख मिलती है इस दुनिया में उसी इंसान को पूजा जाता है जो सकसेस होता है और सक्सेस उनी लोगों को मिलती है जो अपने जीवन में कुछ बनने के लिए बहुत दर्द को जेलता है इसलिए दोस्तों आप सबसे एक छोटी सी बात कहना चाहूंगा आप आज जो भी कर रहे हैं आप उसको लगन और करी महनत से करिए चाहे वो पढ़ाई हो या फिर बिजनेस आपको सपलता जरूर मिलेगी दोस्तों इस कहानी की तरह हम सबकी कहानी है जो लोग दर्द सैते हैं भी अपने जीवन में कुछ बड़ा बन पाते हैं और उन्ही को लोग पूस्ते हैं दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ जादा से जादा से शेयर करें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले क्योंकि हम ऐसे कहानिया लाते रहते हैं तो अब आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जै हिंद जै भारत